Namaskar doston, स्वागत है आप सभी लोगों का आज की इस एक और नई video में। दोस्तों इस video में हम बात करने वाले हैं EPFO इंडिया की तरफ से हुए कुछ अपडेट के बारे में। दोस्तों वो क्या अपडेट हैं और वो आपके लिए कैसे नॉलेजेबल हो सकते हैं या फिर यूजफुल हो सकते हैं, इसके बारे में इस video में हम आपको कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं कि pf की तरफ से pf members के लिए क्या-क्या अपडेट हो रहे हैं। तो उन सब के बारे में इस video में कंप्लीट जानकारी आपको दी गई है। वीडियो शुरू से लेकर अंत तक आप देखें, जिससे आपको जो हुए बदलाव हैं उन सब के बारे में जानकारी प्राप्त हो पाएगी। दोस्तों यहाँ पर जो तीन अपडेट होके आए हैं EPFO की तरफ से, उनके बारे में आपको पहले शॉर्ट में बता देते हैं कि क्या अपडेट हुए हैं, बाद में आपको पूरा विस्तार से बताते हैं। तो पहले जो अपडेट है वो है pf members को और रेट ऑफ इंटरेस्ट को लेके। जैसे आपका जो pf जमा होता है तो उस पर जो आपको pf का जो इंटर-, रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता था वो पहले मिलता था आपको आठ दशमलव दस परसेंट। तो दोस्तों पहले जो था एट पॉइंट वन जीरो का परसेंट का आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता था, उस पर ब्याज मिलता था आपके जमा राशि पे। तो दोस्तों उसको लेके अपडेट है कि आपको आगे बढ़ाया जाएगा या फिर क्या होगा, इन सब के बारे में बताएंगे। दूसरा अपडेट है वो है आपको अगर किसी शॉर्ट टर्म में आप कंपनी को ज्वाइन किए हुए हैं और ज्वाइन करने के बाद में जैसा आपको पता ही होगा कि शॉर्ट टर्म में अगर आप जॉब कर रहे हैं तो आपको सिक्स मंथ में अगर आप कंपनी को रिज़ाइन कर देते हैं तो उस सिचुएशन में आप वहां से अपना जो पेंशनर्स का पैसा होता है पेंशन वाला, वो आप नहीं निकाल पाएंगे। इसके बारे में एक अपडेट है कि अगर आप मतलब अप्लाई करते हैं तो आपको अपना एम्प्लॉय शेयर प्लस एम्प्लॉयर, लेकिन पेंशन का पैसा आप नहीं निकाल सकते हैं, इसके बारे में अपडेट है। और तीसरा जो अपडेट है वो है E P S ninety five pensioners के लिए, जिन लोगों को पेंशन मिलती है उनके लिए है कि उनका जो पेंशन का पैसा है, जो मिनिमम, अ, मतलब पेंशन उनको मिलती है EPFO की तरफ से, उसको बढ़ाया जाए, इसके लिए ये अपडेट है। दोस्तों बिना किसी वेस्ट टाइम के आपको अभी डायरेक्ट ले चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और वहां पर आपको बताते हैं कि कैसे आपको क्या इसके विस्तार में जानकारी देते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आप यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं और ये वीडियो देख रहे हैं तो कृपया सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने जो पीडीएफ है उसको ओपन कर लिया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं भारत सरकार श्रम एवं रोजगार मंत्रालय लोकसभा की तरफ से ये मतलब एक आदेश जारी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्या-क्या मतलब इसमें प्रश्न हैं और क्या उसके आंसर हैं, उनके बारे में जानते हैं। दोस्तों ये सोमवार एक अगस्त दो हज़ार बाईस का है। तो EPFO जमा राशि का ब्याज का है और यहाँ पर श्री ए गणेश मूर्ति, श्रीमती शर्मिष्ठा सेठी और सौगत राय एवं एन के विष्णु प्रसाद के द्वारा यहाँ पर कुछ मतलब ये बताने की मतलब कोशिश की गई है कि क्या है, क्या श्रम और रोजगार मंत्री यह बताने की कृपा करेंगे कि मतलब पूछा क्या है गवर्नमेंट की तरफ से कि कहाँ में दिया गया है एक क्वेश्चन करके कि क्या सरकार विचार कर्मचारी भविष्य निधि epf जमा राशियों पर ब्याज दर बढ़ाने पर पुनर्विचार करने का है, यदि हाँ तो संबंधित तत्संबंधी ब्यौरा क्या है, ये पूछा गया है। दूसरा खा नंबर में आपको यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है, epf पेंशन योजना आरंभ होने के बाद से सेवानिवृत्त कर्मचारी के लिए न्यूनतम जो मासिक पेंशन है कितनी है, और जीवन यापन की लागत में वृद्धि और उच्च मुद्रास्फीति के बावजूद न्यूनतम मासिक पेंशन में वृद्धि होने के कारण हैं, क्या कारण है। और दूसरा आपको तीसरा क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर गान करके, क्या सरकार के पास EPFO के लिए नई केंद्रीय पेंशन संवितरण प्रणाली प्रणाली आरंभ करने का कोई प्रस्ताव है, यदि हाँ तो तत्संबंधी ब्यौरा क्या है, और EPFO में राज्यवार कितने पेंशन भोगी नामांकित हैं, ये पूछा गया है। चौथा जो प्रश्न है वो है, क्या पेंशन भोगियों को 6 महीने से पहले जमा राशि निकालने की अनुमति देने का कोई प्रस्ताव है, यदि हाँ तो तत्संबंधी ब्यौरा क्या है। और यहाँ पर एक पांचवा क्वेश्चन पूछा गया है वो है, क्या सरकार के ट्रेड यूनियन और जनप्रतिनिधियों हेतु जैसे हितधारकों के से PF पेंशन योजना के अंतर्गत न्यूनतम पेंशन बढ़ाने के लिए मांग प्राप्त हुई है, और यदि हाँ तो कब तक 9000 रुपये तक बढ़ाया जाएगा। तो ये दोस्तों ये है। और इसके बाद नीचे यहाँ पर दिया गया है उत्तर, वो किसके द्वारा दिया गया है, यहाँ पर जो स्वर श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के जो मंत्री हैं अपने, वो हैं रामेश्वर तेली जी। तो उन्होंने यहाँ पर पहले का उत्तर यहाँ पर दिया हुआ है, कर्मचारी भविष्य निधि योजना में में उन्नीस सौ बावन के पैराग्राफ 60 नंबर के उपबंधों के अनुसार कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO के प्रत्येक सदस्य के खाते में ऐसी दर पर ब्याज जमा करेगा जो केंद्रीय न्यासी बोर्ड सीबीटी कर्मचारी भविष्य निधि epf के परामर्श केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित की जाएगी। epf पर ब्याज दर EPFO के द्वारा निवेश से प्राप्त आय भर पर है। ऐसे केवल आईपीएफ योजना उन्नीस सौ बावन के अनुसार संवितरित की जाती है और इक्कीस बाईस के लिए सीबीटी पीएफई ने वित्तीय वर्ष के लिए epf पर आठ दशमलव दस प्रतिशत दर सिफारिश की है, जिसे सरकार द्वारा अनुमोदित किया गया है, और यह अन्य ब्याज दरों की सिफारिश की थी जिसे सरकार द्वारा अनुमोदित किया गया है। वह अन्य तुलनीय योजनाओं अर्थात सम्मान भविष्य निधि सात दशमलव दस वरिष्ठ नागरिक तथा बचत के लिए यहाँ पर सात दशमलव चालीस, सुकन्या समृद्धि खाता के लिए सात सात दशमलव साठ तुलना में अधिक हैं। इक्कीस बाईस के लिए pf जमा पर स्वीकृत ब्याज दर आठ दशमलव दस पर पुनर्विचार का कोई प्रस्ताव नहीं है। तो यहाँ पर यहाँ पर अभी कोई पुनर्विचार का प्रस्ताव नहीं है, आपने देख सकते हैं। इसके बाद दूसरे का आंसर यहाँ पर दिया गया है खा नंबर का। तो EPS 95 पर यहाँ पर निश्चित योगदान निश्चित लाभ सामाजिक सुरक्षा योजना है। कर्मचारी समग्र निधि एकता एवं वेतन आठ दशमलव दस की अंक आठ दशमलव तैंतीस प्रतिशत की दर से आशंक और वेतन के एक दशमलव प्रतिशत की दर से पंद्रह हज़ार रुपये प्रति माह तक बढ़ बजटीय सहायता के लिए माध्यम केंद्र सरकार के ओर से किए गए अनुसंधान से है, इसे बना है, ये यहाँ पर देख सकते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर दिया गया है। और यहाँ पर अभी खा नम, गा नंबर का जो क्वेश्चन था वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन्होंने पूछा था कि क्या सरकार के पास EPFO के लिए नई केंद्रीय पेंशन प्रणाली आरंभ करने का कोई प्रस्ताव है, यदि हाँ तो तत्पर ब्यौरा बताएं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गा नंबर का, तो जी नहीं, यहाँ पर बिल्कुल भी अभी कोई अनुबंध नामांकित पेंशन भोगियों के लिए संख्या का कोई क्षेत्रवार विवरण उपलब्ध नहीं है। और इसके बाद भी यहाँ पर दिया गया है गा नंबर के बाद चौथा क्वेश्चन था, पेंशन भोगियों में अपनी जमा राशि निकालने की अनुमति देने का कोई प्रस्ताव है, तो यहाँ पर दिया गया है सीधा सीधा कि यहाँ पर अभी जी नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार से इसका जो पीडीएफ है इसका मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से भी आप इसको अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो ये अपडेट हैं, इनको आप अच्छे से पढ़ लीजिए।
तो दोस्तों इस तरीके से आपने जाना कि क्या क्या अपडेट हुए हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया सब्सक्राइब जरूर कर लें ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आप किसी नेक्स्ट video में।